हेलो वाट्सप गैस मैं नम इस विनोद बादू थापा एंड टो डें इन इस वीडियो भीडियो भीडियो गैस मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज वम इस वीडियो में देखेंगे difference between margin and padding in Hindi सोच चलिए गाइच शुरू करते लेकिन सबसे पहले गाइच आगर अभी तक आपने मेरे चानल अपाटेक्निकल को सब्सक्राइब निकिए प्लीज गाइच इसको सब्सक्राइब कर लिजे for all the awesome वीडियो और राइट साइड में आपको सबसे पहले आपको आजाए तो देखे गाइच आपने बहुत बार सुना होगा यह माइच पैडिंग को देना हो यह किस दो डीप की बीच की माइच पैडिंग को देना स्टार्टिंग में मुझे बहुत कंट्वीजन होता था मार्जिं दू या पैडिंग क्योंकि कभी कभी ऐसे सर्चेशन आते जहां पर अगर आप सिंप्ली बॉर्डर यूज नहीं करते हो तो पैडिंग दू या मार्जिं दो एक ही हमें लगता है दोनों देने पर ती मतलब एक दीजस दिखता था ठीकित वीडियो में पूरा कलर दूंगा कि कभ हमें पैडिंग उसका न आचीं और कभ मार्जिं उसका नचीं और एक्ट्वल में पैडिंग उसकर ने पीका उता है ठीक है और हाँ एक और चीज मैंने कल पैडिंग के उपर वीडियो बना तो उसको एक बार देख लीजा आपको बहुत सिंपल हो जाएगा यह पूरा समझने में यह बिसिकली एक कंटेंट का है ठीक है यह जो रिड कलर का बाक्स दिखा रहा है रैक्टेंगल यह उसका बार्डर है अगर मैं आपको और यह समझा तो यह जो पूँछ भी लिख रहा हूं ठीक है इसको अगर मैं इस से यही है देखिए गाइस हमारा आज का एंसर की अगर आप कभी भी पैडिंग यूज करते हो तो पैडिंग यूज करने का मतलब यह कि जो यह content है हमारा यह content है और यह जो हमारा border है यहां पर जो blue line है तो यह content और आप border की बीच की अगर आपको space बढ़ाना हो, चाहिए top से बढ़ाना हो, left, right, bottom, अरे sorry, top और bottom जहां से भी आपको बढ़ाना हो, लेकिन अगर आप padding उस करते हो, तो वो सिर्फ और से border और अंदर वाला जो content है, उनके बीच का ही space बढ़ाता है, that is the reason हो, यहाँ पर आप देख स अगर आपको space चाहिए, then we will use margin, simple इतना है, यहाँ पर देखिए, यह border है, उसके बाहर की space आपको चाहिए, चाहिए हो, कहीं से भी, कोई भी direction हो, तो we will use margin, ठीक है, अब देखिए, simple वासना समझ लो, अगर आपको content और border की बीच space चाहिए, use padding, और आपको border के बाहर की space चाहि अब इसको actual cash implement करते हो, देखिए, आप में इसे बहुत बार ऐसा होता है, कि आप एक form बना रहे हो, यह आप समझ सकते एक user का login फॉर्म है, जैसे होता ना, facebook में username, password, तो मैं यहाँ पर quiz भी लिख रहा हो, यहाँ पर quiz भी लिख रहा हो, अब अगर आप एक चीज नोटिस करो अगर आप ऐसे situation में first जाते हो, तो क्या करना देखिए, अगर आप चाहते कि जो content है, इसमें थोड़ा सा मुझे left साइट से मुझे space मिल जाए, then आप हम क्या करेंगे, देखिए, code पे आता हो, मैं simply यह देखिए, मैंने input फिल दिया हुआ है, आपको यहाँ पर क्या करना है, मैं inline style उसका zoom कर देता हूँ, आपको simply क्या लिखना है guys, padding left, क्योंकि मैंने बोला अगर content और border की बीच का space आपको बढ़ाना या घटाना, then I will use padding, तो मैंने क्या लिख दिया, padding left, क्योंकि मुझे सिर्फ और सिर्फ लेट साइट से ची, यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं 10 pixels, चाहे तो आप percent दे सकते हूँ, कुछ भी दे सकते हूँ, जैसे मैं इसको refresh करूँगा, देखे guys, इसकी आपने देखा width बढ़ गई, तो padding उसकी width बढ़ जाती हूँ, यहाँ दखना, तो यह देखे guys, हमें 10 pixels का space यहाँ पे मिल चुका है, तो आप देख सकते हूँ guys, padding left medium देख लेते हैं, जहाँ पर simply आपको padding लिखना है, और यह कैसे work करता है, तो वैसे top, right, bottom, left, बस यह समझ लो, top, right, bottom, left, इस तरी किसा आपका padding यूज होता है, तो अगर आपको देना है top, left, right, चारो एक किसा तो कैसे देखे, देखे, तो अगर आपको देना है top, left, right, चारो right side को, bottom से भी same 5 pixels चीए, और left side से मुझे चीए 20 pixels क्योंकि वो ज्यादा अच्छा दिखाए देगा, ठीके, अब यहाँ पर इसको मैं refresh करता हूँ, यह देखे काई से, अपने notice के कितना बढ़ा हो गया, top से 5, नीचे से 5, यहाँ से 20, हमें difference मिल चुका है, save मैं इस पे भी apply कर तो यह कुछ दोनों इस तरके से दिखाए देंगे, जो कि एकदम सही दिखाए देए, अब बस आपको problem, इसको zoom कम कर देता हूँ, ठीक है, इस तरके से देखे, तो आपको problem अब इसमें ही होगा कि यह login form ठीक तो दिख रहा, लेकिन इन दोन के बीच में बिल्कुल space नहीं बिल्कुल अच्य नहीं दिख रहे, तब margin की बारी आते हैं, ठीक है, अब हमें क्या करना है, कि अगर आपको दो deep की बीच में space चाहिए, अगर simple वासा में बोलो तो अगर बॉडर के बाहर का space चाहिए, क्योंकि यह देखे यह उसका border है, अगर आप border का space दे दोगे, border के बा इसके अंदर देखे क्या लिखता हूं में, margin लिख देता हूं में simply, margin लिखा इस तरके से margin, all right, अब मुझे क्या चे, खाली नीचे का space देना है, तो मैं लिख देता हूं margin bottom, ठीक है, margin bottom कितना, 5 pixel इस तरके से, मैंने क्या देखा है, खाली इस वाले को margin bottom 5 देखे, मतलब यह इसके blue line दिखा दे रहा है, इसके बाहर का 5 space यह ले ले लेगा, ठीक है, border का 5 space बाहर का, यह देखे गाई, basically हुआ क्या, यह दोनों एक साथ shift होगा, आपको लगा दोनों में हल चलवा, कुछ नहीं हुआ, सिर्फ यह जो first वाला input था, उसका यह जो blue वाला line दिखा दे रहा अब चाहिए तो यहां पर margin, मैं दिखा रहा है margin का कैसे कैसे उसका सकती हूँ, so margin top भी अगर आप 5 pixel लिग देते हो न, तो देखी क्या हो, तब यह वाला जो second है न, इसके उपर का 5 pixel उतना space से ले ले लेगा, देखी, दिफ्रेस किया, यह देखे गाई, save, चाहिए तो आप आप उपर वाले को margin bottom या नीच वाले को margin top दो, आपको वही space, वही result मिलने वाला है, ठेके तो आपको, I hope guys, आपको समझ गया होगे कि आपको कप padding यूज़ करना है, और कप margin यूज़ करना है, तो I hope guys, अगर आपको मेरा वीडियो पसंग है, प्लीज इसको like किज अपने दो आपको मेरा, so till then guys, thank you so much, take care. मेरा प्लान कि आपको दो, आपको दोने वाले का प्लान कि आपको जोज़ का थे वीडियों, के आपको एगी और किवरा एग कि अभर ही, तो आपको轉पय को किग इसको ऩना है, और क किवराइक आपको नगहेँ है, आको दो जो आपको.